हेलो नमस्कार जैहिंद वंद्यमातरम साथियो मैं किसनलाल आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल आजजे किसने एजूकेशन पर हार्दिक स्वागते हैं अभिन्दन करता हूँ जैसा कि सुबह के साड़े आठ बच चुके है और आपको पता है रेगुलर सुबह साड फेकल्टी पढ़ाती है जो कि आपके सामने में फेकल्टी से एक बार आपको परिचित करवा देते हैं यह दुर्वेश सर है जो कि कलरक में इंगलीश आपको पढ़ाते है बात कर लेते हैं आरडी सर आपको पता है रिजनिंग पढ़ाते है और आपको पता है पालिवाल सर जो की politi और history पढ़ाते हैं और मैं स्योम mathematics पढ़ाता हूँ और बात कर लेते हैं ये सियोम चोधरी जो की आपको science पढ़ाते हैं और DP सर्जों की geography पढ़ाते हैं और विक्रम सर के द्वारा भी science पढ़ाई जाती है तो ये हमारी श्यांदार faculty है जिसके मादेम से आप एप पर दूबरू हो सकते हो अपना topic wise study कर सकते हो चले बिनादेरी के आज के session के सरवात करते हैं और आपको बताओगा एप के अंदर नहीं classes हमारी start हो चुकिए तो जिन्नोंने भी join नहीं किया जूर जोइन कीजेगा और वहां भी फाइदा लिजीगा link आपको description दे रहा है चले बि इतना है साध्य 4 परतिसद यानि 4 सही एक बटा दो इसका मतलव कितना हुआ वही चार दूरी 8 और एक 9 बटे 2 परतिसद दर कितनी देरक है 9 बटे 2 परतिसद देरक है या आपको समझ में आ गया होगा मिस्टर बिन को हमने साधान बिन में convert कर दिया है और मूलदन की बात कर लेते हैं मूलदन की बात कर लेते हैं मूलदन की बात कर लेते हैं मूलदन आपको देरक हैं जो की 5,000 रुपे है कितने रुपे अभी 5,000 रुपे हैं और समय की बात कर लेते हैं समय कितना देरक हैं समय आपको 4 वस देरक हैं कितना वस देरक हैं 4 वस देरक हैं आपको निकाल दर क्या होता है मूलदन गुणा दर इंटू समय बटा सो क्या लगाते है समय बटा सो लगाते है अब जल्दी से जो वेल्यू देर के उसको पूट कर दीजीगा और एकदम आराम से आप इस कुछन को हल कर पाऊगे अब आपको पता है मूलदन कितना दिया पांच जार उपए दिया कितना दियरक है दोस्तों पांच जार उपए दर की बात कर लेते नो बटा दो लिखें कितना नो बटे दो और गुणा समय की बात कर लेते चार वस देरक है और बटे में क्या आएगा बटे में क्या आएगा वही सो आएगा बटे में क्या आएगा सो आएगा ये दो निचे सो के गुणा में होगा, अब जो कट रहा है काटने की एक बार कोशिश करिएगा, ये दो सुने से दो सुने में ने काट दिये, अब बात कर लेते हैं, और काटने की कोशिश करते हैं, ये आपको पता है, दो से कट गया, चार कितनी बार, दो बार, और आपको पता है, गुना दो कितना हो गया पचास गुना दो पचास गुना दो गुना नो तो आपको पता है सो गुना नो यनि आपका जवाब कितना हैगा इस क्योशन का एंसर आएगा 900 रूपे कितना हैगा साधान व्याज की बात कर लेते हैं तो आपका 900 रूपे एंसर आएगा कितना हैगा वही 900 रुपए यानि उप्सन वर आपका सी वाला राइट होगा और यदि यहां कहता मिसर दन बताओ कितने रुपए वापस लोटाने पड़ेंगे कुल मिला के तो 900 रुपए यह हो गे और आपको बता है 5000 रुपए पहले थे आपको यहां कहता है मिसर दन बताओ कह सकता है इतनी रासी लोटाने पड़ेगी तो हम क्या करते 5000 पलस क्या करते 5000 पलस 900 करते तब हम कहते 900 रुपए आपका जवाब आता यदि आपको क्या पूषता यदि आपको बात कर लेते हैं मिसर दन पूषता तब की कंडिशन यह बनती तो सभी विद्यात एक बार नोट कीजेगा चलिए दोस्तों आगे वड़े अगला क्यूस्ट नमर बात कर लेते हैं जो कि आपके सामन का है क्यों सनमर दो देर का है सुमित ने दत दिन में एक काम का एक बटा चार बाग किया देखो एक बटा चार बाग को कितने दिन में कर रहा है देखेगा ध्यान से मैंने आपको बता रहा है एक बटा चार तीन बटा दो इस तरह से कोई भी काम का बाग देर का हो और हमें निकालना हो कि टोटल काम करने में कितना दिन लगेगा इस तरह से पहले आपको पता होना चाहिए तो पहले बात कर लेते हैं सुमित किसकी बात कर लेते हैं यह मैंने लिखा सुमित किसकी बात कर लेते हैं सुमित आपको पता है एक बटा चार बाग को कितने दिन में कर रहा है दस दिन में एक बटा चार बाग को दस दिन में कर रहा है इसका मतलब कुल काम यानि एक काम आपको निकालना हो तो आपको पता है चार दस गुणा चार बटा एक ऐसे गुणा करते हैं कुल मिला कि हमने आपको बता रखाए एक बटा चार का उल्टा से गुणा कर दो यानि हम कहेंगे कितना एक बटा चार का उल्टा कितना होगा चार होगा तो हम कहेंगे दस कुना चार बटे एक उल्टा क्या हुआ एक बटा चार का चार बटे एक ये चालिश दिन लगता यदि ये अकेला काम पूरा करता तो 40 दिन लगता है, आगे बात कर लेते हैं, सुमित के आगे कौन देर का है, मुकेस बचा हुआ काम, या मुकेस के बारे में चर्चा कर लेते हैं, मुकेस बचा हुआ काम, बचे का काम कितना, एक बटा चार हो गया, तो बचा कितना, तीन बटा चार, बचा कितना, तीन बटा तीन होगा बीस गुणा चार बटा तीन होगा यह आपको शिद्धी शी बात है तीन बटा चार का उल्टा कितना हो गया चार बटे तीन हो गया तो चार बटे तीन से हम गुणा कर देंगे तो बीस गुणा चार बटा तीन अब जल्दी से कर दो तो यह कितना है असी बटा ती 80 बटा 3 दिन अब आपको पता है जब भी मिलकर काम करवाना हो तो हम क्या लेते है LCM लेते है तो इन दोनों का LCM लेंगे और जब बटे वाली कोई भी संक्या जाए और हमें LCM लेना हो तो उपर वाली संक्याओं का जैसे इसको 40 बटा एक लिक सकते है बिल्कुल तो आपको पता है उपर वाली संक्याओं का LCM लेंगे 40 और 80 का LCM कितना हैगा 80 आएगा कितना हैगा 80 आएगा और बटे में निच्छे वाली का मैस है लेते लेस है निकालना हो तो उपर वाली का लेस है और निच्छे वाली का मैस है लेते तो बट्टे में आपको पता है एक और तीन का मैस है कितना हैगा ये काईगा आपको पता होगा कोई भी भिन वाली संख्या होती है L.C.M. निकालना हो तो उपर वाली संख्या का L.C.M. और निच्चे वाली संख्या का SCF निकालना पड़ता है और SCF निकालना हो तो उपर वाले संक्या का SCF और निच्छे वाले का LCM निकालना पड़ता है यह हमने LCM और SCF का जो टोपिक किया है टोपिक वाइज वाम हमने पढ़ाया था अब आप जल्दी से भाग दीजेगा,啊 SCF में आप 13 का भाग दोगे, कितनी बार जाएगा या आप का जाएगा दो बार, कितनी बार जाएगा दोस्तों दो बार जाएगा, बिल्कुल दो बार जाएगा और इस class की PDF आपको जो भी विद्यार्थी हमारा paid course लिया होगा topic wise पड़ेगा उसके अंदर आपको YouTube classes के नाम से एक folder मिल जाएगा तो जो विद्यार्थी PDF लेना चाहते हैं या regular topic wise class लेना चाहते हैं तो एप डाउनलोड कर लिजीगा एडियो क्रिशना और वहां normally हमारा पे जो होता है उसके अंदर आपको पूरा course मिल जाता है और हमारी सारी की सारी faculty पढ़ाती है जो कि इंडिया की top army की best faculty है वो आपको पढ़ा रही है अब बात कर लेते हैं यहां 80 में बाग देंगे 80 बटा 3 का तो कितना हैगा 80 में बाग देंगे 80 बटा 3 का तो 3 उपर गया 80 से 80 कट गया यानि कितना यह 3 आएगा बिलकुल आएगा अब आपको पता है आपको मिला कर निकालना है यानि सुमित पलस मुकेस निकालना है सुमित दिन आएगा दोस्तों कितना दिन आएगा 16 दिन आएगा तो दोनों मिलके यह दी काम करना हो तो 16 दिन आपका इनस्वर रहेगा यानि उप्शन नमर आपका डी वाला राइट होगा एक बार बताएगा सभी भी धैर्टियों को समझ में आगया होगा यहां LCM लेना आपको आन आगामी अगनीवीर बनना चाहते है या जो आगामी प्रिक्षाओं की त्यारी करे मैथमेटिक्स का एहम रोल रहता है उनके लिए कलास बहुती शांदार और जानदार साभी तोने वाले अगला क्यूस्टन वर तीन आपको देरक है एक पुष्टक विकरता ने एक पुष् रूपए दिया कितना दिया दोस्तो नवासी रूपए दिया अब आपको पता बीश पुष्टकों का निवासी रूपए है तो हम एक पुष्टक का निकालेंगे एक पुष्टक का कितना एगा जल्दी से बताएगा नवासी बट्टा में कितना एगा बीस आएगा और आप को कितनी पुस्तकों का निकालना है च्छतीस पुस्तकों का निकालना है तो च्छतीस से गुणा कर देंगे च्छतीस पुस्तकों का जल्दी से बता दीजीगा कितना हैगा तो हम कहेंगे नवासी बटे 20 और गुणा में क्या कर देंगे च्छतीस कर देंगे अब जो भी कट र वालों को गुणा कर दो 89 को 9 से गुणा करते है नम्मे नम्मे कितना हो गया 80 लगी 8 और आपको पता है बेतर और 8 कितना हो गया 80 हो गया 801 बता कितना पॉन्द पॉइंट दो या कह सकते एक सो साथ पॉइंट दो जिरो रूपए बिल्कुल उप्शन वर आप देखेगा कौन सा होगा उप्शन वर आपका ए वाला राइट होगा एकदम आराम से इस क्यूशन को आप हल कर सकते थे और ये इंडियन आर्मी एक्जाम में कई बार पूछा ग है महतम समा अपूवर तक यानि किस की बात कर लेते है एस्यव की बात करें तो वो कितना देर का है अटारा देर का है एस्यव की बात करें तो कितना देर का है अटारा देर का है उन में से एक संक्या बात कर लेते हैं कितनी देर किए 162 है एक संक्या 162 है तो दूसरी संक्या को गयात करने हैं एकदम आसान इसे आप निकाल पाऊगे आपको मेंने बता क्इड रहो था है संग्याओं का गुलन फल होता है वो किन के बराबर होता है एल सम अब जो भी वेल्यू आपको देर के उनको पूट कीजिएगा और हल कीजिएगा तो आपको एक संक्या कितनी देदी एक सो बासट तो एक मान लेती एक सो बासट है और गुना भी यानि हम संक्या का मान निकाल लेंगे अलस्यम का मान कितना दिया है वही अलस्यम का मान 1134 दिया है और एस्यम का मान कितना दिया है महतम समापवर तक का मान कितना दिया है महतम समापवर तक का मान हटारा दिया है अब जल्दी से काट दीजीगा यह हटारा से कितनी बार कटेगा आपको पता है हटार नमान कितना होत है 162 होता है यानि 9 बार कटेगा अब आपको बताए बी बराबर कितना है गा 1134 बटे में 9 1134 बटे में 9 अब जल्दी से एक बार सभी विद्यार्टी बाइग दीजेगा 9 एक कम 9 फिर बात कर लेते कितना बचा दो बचा 18 यानि 2 बार गया फिर बात कर लेते 5 बचा 6 बार यानि आपका जवाब कितना हैगा 126 आएगा वही दोस्तों कितना हैगा 126 आएगा जो विद्यार्टी उप्शन वर B की तरफ जारे उन विद्यार्टियों का जवाब बिलकूल सही है चलिए दोस्तों कलास के एंट में ये भ करने की कोशिश करेगा बहुती शांदार आपको क्यो संधर्क है पहले बात कर लेते ऐएख और को हो अदी है बात करेओ तो आपको पता यही में बात करूं यहाब फारक की बात कर लेते ब आपको दिखाई देर और एक favour चबड़ देख़ी अब आपको पता है यदी मैं बात करूँ तो पारक की आपको क्या दे दी लंबाई और चोडाई देर के लंबाई की बात कर लेते कितनी देर के 24 मिटर देर के कितनी देर के यह हमने लिखा 24 मिटर कितनी देर के और चोड़ाई की बात कर लेते हैं 16 मिटर देर के बिलकुल 16 मिटर देर के या करती आपको दिखाई देर के थोड़ा सा मैं गहरा कर देता हूँ ताकि आपको सई से नजर आए अब आपको पता है इस तरह से मैंने आकरती आपकी बना दी अब बात कर लेती यदि मैं बात करूँ तो ये इसकी लंबाई और चोड़ाई देर के और इसके चार और देखो आपको पता है क्या या तो अंदर लिखेगा या बाहर लिखेगा और जब नहीं लिखे अंदर या बार इसका मतलब चारों और बाहरी होगा तो रास्ता काटने की बात करा है किसकी बात करा है रास्ता काटने की बात करा है और रास्ते की चोड़ाई कितनी है दो मिटर है तो ये चारों और बाहर की तरफ रास्ता होगा और कई बार नाम नहीं लिखता है तो नाम नहीं लिखता है, इसका मतलब चारों और बार ही तो होगा तो यह आपको पता है, यह हम रास्ता काड़ देते हैं मान लेते हैं, यह रास्ता है यह चारों और बार की तरफ हमने रास्ता काड़ दिया अब आपको पता है ये चार और बाहर की तरफ है बड़ा आयत बन गया और बड़े में से छोटे वाला गटाएंगे तो रास्ते का अच्छे तरफल आ जाएगा अब बड़े आयत आपको पता है लंबाई और छोडाई क्या होगी क्योंकि दो-दो मिटर का क्या है रास्ता है इधर कितना दो मिटर का है और ये भी दो मिटर का है कुल मिला कि हम ये कह सकते है चार मिटर बड़ेगा चार मिटर लंबाई बड़ेगा और चार मिटर क्या चोड़ाई बड़ेगा तो ये कितना हो जाएगा ये चार बड़ा दो कितना हो जाएगा ये 28 मिटर हो जाएगा ये लंबाई 28 मिटर हो जाएगी और चोड़ाई की बात कर लेते चार बड़ेगा तो कितना हो जाएगा 20 मिटर हो जाएगा सब को दिखाई दे रहें अब आपको पता है बड़े वाले म निकालेंगे तो वो कितना देर का है 24 गुना 16 क्या करेंगे 24 गुना 16 करेंगे अब 16 से गुना कर दो 16 को कितना हो गया 16 हो गया फिर बात कर लेते हसिल लगी 6 और 32 हो चाह कितना हो गया 38 कितना 38 तो यह जल्दी से कर दो मेटर स्कायर और आपको इनका अंतर लेना वही क्या होगा, रास्ते का छेतर फल होगा, तो रास्ते का छेतर फल आपको निकालना था, यही तो कहा है, रास्ते का छेतर फल बताओ, तो जल्दी से गटा दीजेगा, कितना बचा, छे बचा, फिर बात कर लेते, साथ बचा, फिर बात कर लेते, आपको पता एक सो चिंतर, एक सो चिंतर मेटर स्काईर आपका क्याएगा, ये रास्ते का क्याएगा, चेतर पलाएगा, रास्ते का चेतर पलाएगा, तो उक्षन नमर आपका कूंसा राइट होगा, सी वाला राइट होगा, एक बार सभी विद्यारती मेच करेगा, किन किन विद्यार चाह आपके सामने आचुका है, एक वेक्ति एक क्षिलो ना हजार रुपए प्रीद कर, पंद्रा़ सू रुपए में बेचे, तो लाब या हाने पर टिसथ बताओत, तो आपको पता है यदि में बात करूँ, यहाँ क्रेमुले की पहले बात कर लेते हैं क्रेमुले की तो क्रेमुले आपको कितना दे रहा है हजार रुपई दे रहा है कितना दे रहा है दोस्तो हजार रुपई दे रहा है अब बात कर लेते हैं विक्रेमुले किसकी बात कर लेते हैं विक्रेमुले और विक्रेमुले हो रहे हैं लाब की बात करें तो आपको पता है लाब कितने का हो रहे हैं पंदरा सो माइनस कितना हजार यानि पांस सो रुपए का क्या हो रहे हैं लाब हो रहे हैं अब आपको पता है लाब को परतिशत में बताना है और लाब यहानी कभी भी परतिशत में निकालना हो तो आ अब ध्यान रखेगा क्रेमुले की अनुसार निकाला जाता है तो लाब परतिसत क्या होगा लाब परतिसत की बात कर लेते हैं तो हम लिखते हैं लाब बटा लाब बटा क्रेमुले लाब बटा क्या लिखते हैं क्रेमुले और गुणा में क्या लिखते हैं सो लिखते हैं गु में लगेगा एजार और गुणा में क्या लगेगा सो लगेगा कार दीजिएगा दो सुने और एक सुने ये कट गया आपका आएगा पचास परतिशत लाव लाव परतिशत में कितना आएगा पचास परतिशत आएगा बिलकुल जो विद्यार्थियों का जवाब बिलकुल सही है चलिए दोस्तों आगे विड़े अगला क्यूसन नमर बात कर लेते हैं साथ नमर आपके सामने आ चुका है क्या दिया है एक्स की गात तीन एक्स की गात तीन थोड़ा समय सही लिख देता हूं गुना एक्स की गात तीन बट्टे औचे इस तरह के गळा थोड़ा सा क्योसन है, आप इस तरह से लिख सकते हो आराम से एक्स की गात अच्छ है, बट्टे में क्या एक्स की गात अच्छ है? अब आपको पता है गुना और भाग दिखाई दे रहें, तो गुना वाली गाते जुड़ती है और बाग वाली गाते गटती है गुणा वाली गाते जुड़ती है तो उपर आपको पता है जो गाते गुणा में उनको हम क्या कर देते है जोड़ देते है तो कितनी होगी एक्स की गात तीन पलस तीन क्या लिकोगे तीन पलस तीन वट्टा एक्स की गात से और आपको पता एक्स की गाट से बटा एक्स की गाट से और जब किसी भी संक्या में उसी संक्या का बाग दिया जाता है तो आपको पता कितना आता है एक आता है या फिर गात आप गटा के कर सकते हो एक्स गाद चाहे में चाहे गया यादि हम बात कर लेते हैं चाहे में चाहे गटाएंगे जीरो और किसी की गाद जीरो हो इसको ऐसे भी कर सकते देखेगा x की guard 6 minus 6 यानि x की guard 0 और किसी की guard 0 इसकी value कितनी होती है एक होती है तो direct a से भी आप कर सकते है इसका मतलब option number आपका क्या write होगा a वाला write होगा कई बार exam में repeat हो चुका है चलिए दोस्तों आगे बड़े अगला question number बात कर लेते है जो की 8 नमर आपके सामने आ चुका है x की square minus 4x minus 12 के गुनन खंड बताईए क्या हल बताने हल बताने तो इसका मतलब यहाँ कॉमा अठा आजी जिगा हल बताना है या गुनन खंड बताना है पहले बात तो यहाँ हल कर लो या गुनन खंड कर लो क्या यहाँ आपको जो दिखाई दे रहे गुनन खंड है क्या है वह गुनन खंड है ओप्षन में देखिएगा गुनन खंड है तो यहाँ थोड़ा सस्री कर लीजिगा हल की जिगा क्या कर लो गुनन खंड कर लो हल का मतलब x की value बतानी होती यानि x के बराबर आता हो value होती है मान होता है हल होता है ठीक है तो आपको यहां गुननखंड बतना है तो आपको पता है क्या देर कह समीकण दी x square minus 4x minus 12 बराबर 0 और आपको पता है जब भी द्यूगा समीकण को हल करते है तो गुननखंड बीदी से हम हल कर सकते है आपको पता है गुना करे तो कितना आना चीए या एक है एक को बारा से गुना किया गुना करे तो बारा आना चीए कितना आना चीए गुना करे तो बारा आना चीए और बात कर लेते हैं यहांचिन किसका है गटाओ का तो गटाए तो कितना आना चीए यहांचिन किसका है गटाओ का है इसका मतलब गटाए तो कितना आना चीए चार आना चीए यानि गटाए तो कितना आना चीए गटाए तो चार आना चीए तो आपको पता है वो कौन कौन है है च्षै और 2 है Wåand बीज़ च्षै और 2 संग क्या होती है वो आपको पता है गुणा करने फे 1 रा होती है और इनका अंतर या न्यानि गटाने का से हल कर सकते हो किसे देखेगा यहां आपको पता है कोमन क्या रहा है यहां कोमन ले लो यहां कोमन ले लो यहां कोमन आ रहा है एक्स बचा क्या एक्स माइनस चै और यहां कोमन आ रहा है दो पलस का दो कोमन आ रहा है बचा क्या एक्स माइनस चै और एक्स माइनस चै दोनों मे और X पलस दो X माइनस चाह और X पलस दो बिल्कुल उप्शन नमर आपका कहा राइट होगा B वाला राइट होगा एक बार सभी विद्यारती नोट कीजेगा गुनन खंड वीदी से आराम से इसके आप गुनन खंड कर सकते थे और गुनन खंडी आपको उचा गया था चलिए दोस्तों आगे वेड़े अगला क्युस्ण आपके सामने लेते जल्दी से सभी विद्यारती क्युस्ण नमर नो का जवाब देने की कोश्चिस करिएगा बहुती स्यांदार क्युस्ण लेर के पर्तम साथ पर्तम साथ पराकर्त संक्याओं का वर्गों का उस्त बताओ पहले बात कर लेते हैं वर्गों का योग का सुत्र क्या होता है सब को पता होना चीए वर्गों का योग पराकर्त संक्याओं के वर्गों का योग का सुत्र क्या होता है आपको पताओगा एन एन पलस वन और टू एन पलस वन पटाच है यह योग का होता है तो बताओ जल्दी से ओस्त का सुत्र क्या आएगा वर्गो का ओस्त वर्गो के ओस्त की बात कर लेते इसका सुत्र क्या आएगा जल्दी से रेखेगा आपको पता है जितनी से क्या होते है तो अतनी बाग देतें तो एन्ड का बाग देंगे तो एन्ड कट जाएगा बचे का किया और आगे बात कर लेतें तू एन्ड प्लस वन बटा में छी यहीं बचेगा बिलकुल क्योंकि ऐन्ड का योग बटे रास्यो के पिश्ञ्ण कैया यह योग है उस哥 क्या धारीन है तब एक फिर बात कर लेते हैं दो गुणा साथ पलस एक और बट्टे में क्या लिखेंगे खेंगे यह आपका आएगा आठ गुणा में कितना च्वदा और एक पंदरा बट्टेच है बिलकुल पंदरा बट्टेच है गाट दीजिएगा जो कट रहा है बहुत ही आसान बन जाएग का आठका तॉये काड़ देते थीन से कितनी बार किटे गातीन से बार तो सेचार बार यह कितना आ गया बीस आ जवाब आपका कितना लखी किसकी तरफ जा रहेly किए कि तरफ बात नहीं है चलिए दोस्तों आगे बड़े अगले किस नमर बात कर लेते हैं जो कि आपके सामने है दस नमर क्या देरक है एक रेल गाड़ी 40 किलो मेंटर परती गंटे की रफ्तार या चाल से चल रही है तो वह है एक खंवे को 18 सेकिंड में पार करती है तो रेल गाड़ी की लंबाई पताने आपको पहले बात कर लेते हैं यदी में बात करूँ चाल कितनी देरके है चाल आपको देरके है 40 किलो मेंटर परती गंटा पहले बात कर लेते हैं चाल आपकी किलो मेंटर परती गंटा में देरके इसमें देरके बिलकुल लिख लेते हैं फिर आपको देरक कर लेते हैं समय कितना दिया 80quoi है सेकंड दिया अब आपको पता है दूरी निकाल ले रेल गाड़ी की लंबाई का मतलब दूरी गाद करनी इंए है डूरी गाद करनी है और दूरी जब भी गाद करना हो तो आराम से कर सकते तो पहले बात तो इकाई यहां सेम होने चीए जब भी समय दूरी चाल या घडित का कोई भी क्यूशन करे तो सभी की इकाई यानि मातरक समान होने चीए मातरक आप देखेगा यहां किलो मिंटर परती गंटा है यहां सेकेंड के रूप में तो इसको हम चेंज कर लेते हैं चा सेकेंड में आजाएगा आप देखो यह सेकेंड ही है यहां भी सेकेंड है तो इकाई है सेम हो गई अब आपको दूरी निकाले और दूरी क्या होती है चाल गुणा समय होती है क्या होती है चाल गुणा में क्या होती है समय होती है तो जल्दी से निकाल जीजीगा बहुत ही 200 मेट आपका जवाब आएगा कितना मेट आएगा यह लागए 200 मेट आपका जवाब आएगा तो एक बार देखिएगा जल्दी से सबीविद्यार्ती 200 मेटर यानि option नमर आपका क्या राइट होगा d वाला राइट होगा एक दम आराम से question को कर सकते दे चलिए दोस्तों आगे बड़े अगला किश्टन आपके सामने लेते है जल्दी से सभी विद्यारती किश्टन वर 11 का जवाब देने की कोशिश करेगा पचीश परतिसत क्या देरक है पचीश परतिसत को भिन में बताना है और परतिसत जब अटाते है तो बटे में क्या लगाते है सो लगाते है इसका मतलब पचीश किस में से है सो में से है और पचीश आपको पता यह एक बार कटा और पचीश से यह चार बार कटा यानि आपका जवाब कितना एगा एक बटा च्यार आएगा क्या एगा भी एक बटे च्यार आएगा तो उप्शनवर जो एक ही तरफ जा रहे है उनका जवाब बिलकुल सही है च्यार जवाब कैका अगला कियर्शन और वार आपके सामने आ चुका है तेन पैंसेट डिगरी और कोर्फ पत्सीश डिगरी आपको पता हुगा तेन और कोर्फ आप अपस में पूर कोर्फ में होते है आपस में पूरक कोन होने पर इनके मान बराबर होते है इनके मान बराबर होते है यह आपको जान रखना है अपस में पूरक कोन होने पर इनके मान क्या होते है बराबर होते है यानि मैं कुल मिला कि यह कह सकता हूं ठीटा वन फलस ठीटा टू बराबर 90 डिगरी हो पूरक कोण का मतलब ही होता है कई बार एक्जाम में आता है कि पूरक कोण का मतलब क्या होता है यानि यह से दो कोण जिनका योग 90 डिगरी हो वो पूरक कोण कहलाते है और यदि 10 और कोट पूरक कोण हो यानि जैसे कोई भी मान ले लो मैंने का 10 10 10 डिगरी तो 10 10 डिगरी कोट कितने के बराबर होगा 80 डिगरी के बराबर होगा बिलकुल बराबर होगा मैंने का 10 5 डिगरी 10 5 डिगरी वो किसके कोट 55 डिगरी के बराबर होगा और लो यहां दे रहुख है तैनपेसेट डिगरी अपको पता है यदी मैं बात करों तो किसके बराबर होगा कोट पचीश डिगरी के बराबर होगा क्योंक सक aírare पचीश डिगरी ke गटाएंगे तो इसका मान कितना आ जाएगा लेंगा ़ीड disorder कि टना जाएगा जाएगाxture बिल्कुल जो वीडियाटी ओप्सन नमर पी की तरफ जारें उनका जवाब बिल्कुल सही है चलिए अगला क्यूशन नमर 13 आपके सामने आ चुका है एक साइंकल के पई यह की त्रीज्या आपको देर किया यह यह मैंने लिका त्रीज्या त्रीज्या का मतलब आर रेडिस इतनी देर किये बिल्कुल बैयाली सही है ध्यान दीजेगा तो वह है 400 चक्र में कितने मीटर चलेगा दूरी आपको मीटर में चाहिए तो पहले बात कर लेते हैं पही यह दौरा ते कि दूरी हमेशा ध्यान किया क्या होती है चक्र गुना टू पाई यार यानि हम कहते है च चक्रों की संक्या चक्रों की संक्या गुना में क्या लिखते है तू पाई यार लिखते है तू पाई यार प्रीदी प्रीदी का मतलब एक चक्र में तेकी गी दूरी तो जल्दी से कर दो चक्रों की संक्या कितनी है यह लिखा 400 और गुना दो गुना 25 बटा 7 गुना आर का कितना है वह जल्दी से जो कट रहा उनको एक बार काटने की कोशिश करिएगा बहुत ही श्यांदार आपका क्यूसन हो जाएगा यह साथ से काट दो कितनी बार कटेगा च्छा बार अब बात कर लेते हैं यदि मैं बात करूँ तो इनको आप गुना कर दीजिगा च्यार दून है ना सो इसलिए मैंसे सो लिख दिया ठीक है और आपको पता है यहां सो का बाग दे देंगे क्योंकि यह किसमें आएगा यह तो सैंटिमेटर में आएगा हैं जो आगे बात कर लेते फिर देतेंगे अंतव में बाग तो 25 बूर Bag 48 करलो यदि यदि मैं बात करूं 48 गुणा 22 करके देखते कितना आता है देखेगा 16, 80 लगी 1, 9 फिर बात कर लेते कितना जल्दी से कर दीजिगा 6, 15, 80 लगी 1, 1056 आएगा और 2 सुन्ने 1056 और 2 सुन्ने ये सेंटिमेटर में आगया ये आपकी दूरी आगई अब आपको बताए दूरी आपको मिđ्टर में निकालनी है तो किसका बाग देंगे बाग दीजिएगा जल्दी से किसका 100 का बाग दे दो तो दो शुनने कट जाएगा 1056 मिđ प्र कितना हैगा 1056 मिटर आपका जवाब आएगा बिल्कुल आपका जवाब सेए और इस class की PDF आपको जो page की विद्यार्टी उनको तो मिल जाएगा जो हम बात कर लेते हैं अप्लिकेशन का एक option मिल जाएगा YouTube class PDF उसके अंदर आपको मिल जाएगा आपके सामने आ चुक है जल्दी से सभी विद्यार्टी लाइव चेट में ज्वाब देने की कोशिश करेगा एक सम एस्ट बुझ यह क्या लिक है समस्ट बुझ सही कर लिजेगा सम एस्ट बुझ थोड़ा मैं सही लिख देता हूं ना सम एस्ट बुझ यानि आठ बुझ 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 सबी कोनो का योग कोई भी भवुर होता है सबी कोनो का योग क्या होता है आप लिखते हो n-2 गुणा 180 ये सबी कोनो का योग होगा तो आपको पता है क्या लिखोगे अठ्ट माईनस तो गुना 170 भी आएगा छे गुना 180 यह क्या आएगा यूग आएगा दथ़ो मैं यहल नहीं करूँगा इसको ज्यादा आपको निकालना क्या है आपको निकालना पृत्ते कौन दो बुजाओं के बीच के पृत्ते कौन कितने का होगा इसका मतलब परते कौन का मतलब समस्ट बुज़ है और समस्ट बुज़ का मतलब सारे कौन समान है और सारे कौन समान है इसका मतलब परते कौन आपको निकालने तो परते कौन का मतलब उस्ट निकालने परते कौन का मतलब क्या निकालने उस्ट निकालने जल्द से कर दो 6 गुणा 180 और कितने कोण है वही एस्ट भूज़ है आठ कोण है अब जल्दी से कर दीजिगा जो कट रहा है एक बार काटने की सभी विद्यार्थी कोशिश करेगा यह आप काट दो 2 से 3 बार और यह 2 से 4 बार और यह 4 से आप काट सकते हो कितनी बार कटेगा 4 फिर 5 चाएब अपर और पेंटा लीतिया कितना होता है 13502 होता है। इक सोब्सक्राथ होता है आप जवाब देखएगा 13502 कहां दिकाई दे रहा है ऑप्सक्राइ जो विद्यार्थी डी कि तरफ ओर रहे उनका जवाब बिल्कुल सही है चलिए दौसत आगे बड़े अगला क्योश कर लेते हैं वर्तमान अनुपात वर्तमान अनुपात कितना दिया वही यहां लिख देते हैं उत्तर और यहां लिख देते हैं पिता कितना कितना अनुपात दे रहा है जल्दी से लिखेगा यह आपको दिया पांच गूना इसका मतलब यह एक होगा और यह कितना होगा पांच होगा यह आपको अनुपाद दे दिया यह आपको अनुपाद दे दिया बिल्कुल दे रहा है एक और पांस दे दिया अब आपको पता है यदि मैं बात करूं आगे दे रहा है उनकी आयू का योग कब का है चार वर्ष बाद योग बाद योग कितना दिया बताओ 44 दोनों के आयू का योग कितना दिया 4 वर्ष बाद 44 वर्ष दिया तो वर्तमान योग कितना होगा जल्दी से बता दो क्योंकि अनुपात वर्तमान का है और योग बाद का दे दिया इसका मतलब आयू के योग को वर्तमान में लेके आते है तो वर्तमान योग कितना होगा आप कोगे 44 माइनस कितना चार साल बात दोनों के आयू का योग है चार चार दोनों बढ़ गे कुल 8 बढ़ गे तो 8 माइनस कर दो कितना हैगा 37 वर्स कितना हैगा 37 वर्स आएगा ये बा इससकि तो गूना च्हाय कर देंगे बिल्कुल तो ये कितना च्छाय काया और फिर बात कर लेते हैं यदि आपको कहें पिता की बताओ तो हम क्या करेंगे पांच गुणा च्छा करेंगे यानि तीस वर्स यह भी पूछा जा सकता है और यह आपको पता है कब का आएगा वर्तमान का याएगा कि भी अनुपात हमें वर्तमान का यह देर खाता एक बार सभी क्लास होगी रेगुलर क्लासे चलेगी जो भी विद्यारति इंडियन आर्मी की तेहरी करें आगावी जो भी फिजिकल लेने वाले या बात कर लेते हैं पेपर की भी तेहरी क्योंगे आपको पता है फिजिकल के साथ साथ आपको पेपर की भी तेहरी करते रहना है जो विद लेकिए गा कितना बढ़ाया दो बढ़ाया तीन बढ़ाया दो बढ़ाया और आगे तीन बढ़ाया इसका मतलब आगे दो बढ़ाना है पलस दो कर दो पाईस पलस दो कितना हैगा चोई साप का क्या हैगा जवाब हैगा जवाब हैगा बिलकुर जो भी दैट ऑक्षन हो भी ब अल्लक पॉन सा उसको बताने तो हम ट्राइए करते हुए क्या-क्या दे रहा है दी को लिखते है डी क्या आता है कि एफ की और फिर आता है एच आ बिल्कुल आता है फिर बात कर लेते आगी क्या आता है कि आई कि य। पर फिर आता है सितरह तब्लेकों इसकता है भीनकुल यह आपको पता है तिन-तिन छोड़ के लिखा गय है यह देको मैं जोड़ के लिखा गया पहले वाला ओप्षन यह वाला option नमर ए है यह वाला कौन सा है option नमर ए है हमने discuss किया क्या कुछ लिखा है अब बात कर लेते हैं आगे वाले option की जिकर करते है एच लिखा है एच लिखा है बिल्कुल और फिर बात कर लेते हैं वही तरीका एच के आगे क्या एच के आगे आई के और फिर आपको पता है एल लिख रहका है बिल्कुल सही बात है एल लिख रहका है यह मैंने एल लिख दिया एल के आगे आपको क्या लिखना पड़ेगा एल के आगे आपको पता है के एल फिर बात कर लेते हैं एन ओ और फिर बात कर ले पी बिल्कुल उपर वाले की तरह ही है उपर वाले की तरह ही है यह उपसन नमर बी आपको दे रहे है बिल्कुल उपर वाले की तरह है यह को तीन तीन सोड के लिखा है बिल्कुल सही बात है कोई दिक्त वाली बात नहीं आगे बात कर लेते हैं अगले वाले की जिकर करें तो Q, R, S, आगे क्या आता, T आता, आगे क्या आता, T आता, लेकिन यहां T नहीं लिख रहा है, यहां T नहीं लिख रहा है, देखिएगा, इसका मतलब यह यहां तो गेप सही है, यहां तो सही है, लेकिन यहां वाला सही नहीं लिया गए, इसका मतलब आपका option क्या right होगा, C वाल तीन छोड़ के लिखा जा रहे इस तरह से आप ग्याद कर सकते थे ओक्षन नवर आपका सी वाला राइट होगा जलिए अगला किस्ट नवर अटार आपके सामने चाता होता है वो धूप से सुरुक से करता है चाता हमारी किस से सुरुक से करता है धूप या बारिश से सुरु किर्णे होती है कौन सी किर्णों की बात कर रहा हूं प्रावेंगनी किर्णे किसकी बात कर रहा हूं प्रावेंगनी किर्णों से रक्षा करता है बिल्कुल और आपका डी राइट होगा ऐल पाकन आपको पता है हीलियम का का होता है हीलियम का ना भी कोता है बहुत ही श्यांद किलो में पहले बात कर लेते हैं. यहां मैं बता देता हूं आपको उत्तर ए ला दक्षिन, और क्षिम, आपको क्या देर कही है विजे पाल के बाड़े में पस्षिम की ओर 15 घंचला देते है पसचिन की ओर 15 आपको पता है इधर पूर्वा इधर पस्षिम क्या मान लए यहां तो यह क्या कर रहा है 15 kommen के ओर मान लेते हैं यह पंद्रा किलो मेंटर चला ठीक है यह कितना किलो मेंटर चला पंद्रा किलो मेंटर चला ठीक है दिखाई दे रहा ना सब को एक बार देखेगा अब बात कर लेते हैं आगे का दिया फिर बाएं मुड़ा बाएं मुड़ने का मतलब होता है दाएं का तो मतलब गड़ी की दिशा में और बाहएं काम मतलो गड़ी की विपरी दिशा में två आपको पता है ना तब तो गड़ी की दिशा में इसे मोरते है ठीक है पुर्वे में मूड कर पुर्वे यानि इधर मूड कर पुर्वे देखो फिर बात कर लेते हैं यहां पुर्वे दिशा भी कह सकता है और पुर्वे यानि पहली की दिशा में भी कह सकता है देकिन यहां पुर्वे दिशा लेकर देखेगा एक बार हम दिशा लेकर देखते हैं तो इसका मतलब 25 किलो मेंटर चलाना है, लाग बगा हम कह सकते हैं यह 25 किलो मेंटर, अब देखो 25 किलो मेंटर चला, फिर वह बाएं मुड कर, बाएं का मतलब गड़ी की विपरीज दिशा, मानलो यह इधर जा रहा है, इधर जा रहा है ना, इसका मतलब गड़ी की बाएं का म मतलब गड़ी की विपरी दिफसा यह मालोस हुई है तो विपरीत यानि इदर मुड़ना पड़ेगा और दाएं कहता न तो निच्छे मुड़ता ठीक है न तो उपर मुड़ेगा और कितना चला 20 किलोमेट्र कि वीच यानि इसके बराबर यह देखो को कि इसका क्या गर था कि इसका क्या था गर था पता था ना स्बकूक औगर छल्डी से या दूरी आपको पूछ रहे हैं तँ आपको बताई यह से क्दो पत्चीश में ऑन्हर एक यह कितना आ अएगा दस किलोमेट्र आएगा कितना l किलो मिंट्र आएगा एक बार जल्दी से देख लिए दस किलो मिंट्र आपका जवाब दिखाई दे रहे बिल्कुल ओप्सन नमर आपका ए राइट उबा एक दम आराम से कर सकते थे एक बार आकर तिया आप में सही बना लिए होगी यहां पूरुए का मतलब दीश सा है देख थोड़ा सा में दिमाख आपको दुणाने की कोशिस करता हूँ आपको पता इनका अंतर कितने का है जल्दी से इनका अंतर लेके देखेगा यह क्या किया है देखो 144 माइनस किया है कितना 144 माइनस किया है और यहां क्या किया है 100 पलस किया है 100 पलस किया है 100 पलस किया है 100 पलस क माइनस करना है, आठ का वरक कितना होता है, चो सट होता है, तो माइनस कितना करना है, चो सट करना है, समझ में आगी क्या बात, जल्दी से बताएगा, समझ में आगी क्या, तो आराम से कर सकते हैं, यह जल्दी से चो सट माइनस कर दो, और पांसो च्यानमे माइनस क्या करोगे, 160 करोगे तो यह कितना हैगा 2 और फिर बात कर लेते 3 और फिर बात कर लेते 532 आपका जवाब हैगा यहां कितना हैगा यहां आपका आएगा 532 अब आगे भी ट्राइग कर लो भी सही है क्या अब आपको पता है आगे किसका 6 का वरक क्या करना पड़ेगा 6 cover क्या करना पड़ेगा एक बार लिख लेते हैं 6 cover कितना होता है 37 37 aid करना पड़ेगा और आपको पता है 532 में 36 aid करो 532 में 36 aid करो आगे वाला सही आ रहा है तब तो बिल्कुर सही है बिल्कुल आ रहा है 568 आ रहा है ना 568 ही तो है आगे 5860 तो है बिलकुल आपका सही आ रहा है इसका मतलब आपका जवाब ये वाला हो गया ये वाला यनि हम बात कर लेते हैं आपका जवाब कितना वाँ पांसो बतीस वा बिल्कुल उप्सन नमर आपका क्या राइट होगा सी राइट होगा ये थी दोस्तों आज की क्लास कैसी लगी जल्दी से सबी विदारत एक बार कॉमेंट करके बताएगा बहुती स्यांदार तरीकेश में ने आपको पढ़ाने की कोशिस किये और ये हमारे वाट्स अफ नमर आपको दिखाई दे रहे इस पर आप मेसेज करोगे तो हमारे एप का लिंक मिल जेगा और एप आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे रहे है वहां से भी डाउनलोड कर सकते है और शाम को शाड़े आट बजे फिर चुड़ना ना बुलेगा सुबह साड़े आट बजे याद रखेगा टाइम नोट कर लिजीगा अपने धिमाग में सुबह साड़े आट बजे हर आलत में मौझूद रहना है वो शाम को साधे 8 बजे हर हालत में वजूद रहना है क्योंकि अब जो भी विद्यारती फिजिकल की तहरी करें यानि जो भी विद्यारती अगनी वीर बनना चाहते हैं उनके लिए हमारा यह special बेच रहेगा यानि हम बात कर लेते 30-35 दिनों के अंदर हम पूरी practice एक बार कर ल मेंबर आपको दिखाई दे रहे होगे चलिए दोस्तों कैसा लगा उमीद करता हूं पसंद आए होगा इस सेस्टों को अपने दोस्तों में शेर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओन कर लो ताकि जब भी हम लाइव क्लास दे आपके पास notification आ जाए चलि यू पर वाचिंग जय हिन जय बार्द